फ्रेंड्स, ये पिज्जा आप कभी भी मत बनाना, क्योंकि अगर एक बार आपने बना के किसी को खिलाया ना फ्रेंड्स तो बार बार आपके पीछे पड़ जाएँगे कि हमें यही पिज्जा खाना है, सेम पिज्जा हमें खाना है। सो फ्रेंड्स, ये पिज्जा इतना बढ़िया बनता है, थाउजेंड रुपीज का पिज्जा जो आप मार्केट से लाते हो ना, सौ दो सौ रुपए में आपका घर में फटाफट आपका पिज्जा बन के रेडी हो जाता है। कभी क्या होता है ना फ्रेंड्स, बच्चों की डिमांड होती है, हमें भी कभी क्रेविंग होती है कि पिज्जा खाना है, बट एक घंटे में पिज्जा आप तो ऑर्डर ही करोगे डेफिनेटली, बट घर में एक घंटे के अंदर आपका पिज्जा बन के रेडी हो जाएगा। ये भी इतना सुपर डिलीशियस, आप देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं फटाफट। चलो, यहाँ पे हमने एक बोल ले लिया है, इसमें हमें लेना है दही। दही ज्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए और फ्रेंड्स हो सके तो गाढ़ा दही लीजिएगा। साथ में हमें लेना है इसमें baking soda. Okay, baking soda हमें एक्टिव करने के डालना है। साथ में हमें लेना है baking powder. Friends, baking soda और बेकिंग पाउडर हमें दही के साथ ही मिक्स कर लेना है। ओके, जिससे कि एक्टिव हो जाएगा बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और आपका जो पिज्जा है बढ़िया सा फ्लफी बनेगा। पांच मिनट के लिए इसे साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पे हमें लिया है होल व्हीट फ्लावर, साथ में हमें लेना है मैदा। सेम क्वांटिटी में हमने मैदा भी लिया है। फ्रेंड्स, आप पूरा जो पिज्जा है मैदे के साथ भी बना सकते हो या फिर होल व्हीट फ्लावर के साथ भी। साथ में हमें लेना है सॉल्ट और पाउडर शुगर। मेजरमेंट साथ में दे दिया गया है। इस तरीके से हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। हो सके तो आप एक बार इसे छान लीजिएगा। अब देखिए पांच मिनट के बाद ये जो दही है कितना फ्रॉथी हो गया है, उसमें बबल्स आ गए हैं बड़े बड़े, है ना, क्योंकि बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर अच्छे से एक्टिव हो गया है। अब ये दही से हमें ये आटा गूंद लेना है, है ना फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही सिंपल ट्रिक है, बहुत ही बढ़िया बनता है। तो हमने सारा दही जो है इसमें इस तरीके से डाल दिया। हमेशा ध्यान में रखना है बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा दही के साथ ही मिला के आपको रखना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें इस तरीके से आटा गूंदना है, सॉफ्ट सा आटा, जैसे आप रोटी बनाने के लिए आटा लगाते हो वैसे ही हमें यहाँ पे आटा गूंद लेना है। फ्रेंड्स, हो सकता है यहाँ पे दही की क्वांटिटी आपको और लगेगी, आपको पानी का यूज बिल्कुल नहीं करना है। अगर जरूरत है तो दो से तीन टेबलस्पून आपको लेना है दही। मेक श्योर दही ठंडा नहीं होना चाहिए, हल्का सा अगर ठंडा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बट बहुत ज्यादा चिल्ड दही हमें नहीं लेना है। हो सके तो रूम टेम्परेचर पे दही रहेगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आटा गूंद रही हूँ इस तरीके से। हल्के हाथों से आपको आटा गूंदना है इस तरीके से। सॉफ्ट डो हमें लगा लेना है फ्रेंड्स, बहुत जल्दबाजी मत कीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से हमने आटा बना लिया है। अब बारी आती है यहाँ पे ऑयल डालने की। यहाँ पे मैंने सनफ्लावर ऑयल लिया है। सनफ्लावर ऑयल डालने के बाद हमें इसे अच्छे से नीड कर लेना है जब तक पूरा ऑयल जो है एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। ठीक है ना फ्रेंड्स? इसे आराम से आप इस तरीके से नीट करते जाइए, पूरा ऑयल जो है अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा और आटा देखिए कितना बढ़िया परफेक्ट डो हमारा लग गया है। सॉफ्ट सा आटा हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, सो समझ लीजिए आपका पिज्जा डो परफेक्ट रेडी हो गया है। सो फ्रेंड्स, अब ये रेडी हो चुका है। थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे आप 15 मिनट के लिए रेस्टिंग टाइम दे दीजिएगा। ठीक है, 15 मिनट इसे कवर करके कोई भी गर्म जगह पे रख दीजिएगा ताकि ये हल्का सा फूल जाए। ठीक है, बहुत ज्यादा रेस्टिंग टाइम देने की जरूरत नहीं है। तब तक हम टॉपिंग की तैयारी करते हैं। पिज्जा टॉपिंग के लिए मैंने यहाँ पे सिंपली पनीर लिया है। पनीर में मैंने लिया है पिज्जा सॉस। आप रेडीमेड या homemade pizza sauce definitely use कर सकते हो। साथ में हमें लेना है पिज्जा सीजनिंग या फिर इटालियन सीजनिंग आप ले सकते हो। सो, एक जो है ना ये मैरिनेशन मैं कर रही हूँ। साथ में हमें लेना है चिली फ्लेक्स। आप अपने हिसाब से यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाल सकते हो। साथ में हमें लेना है ओरेगैनो। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है फ्रेंड्स। और इसे आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। इसमें सॉल्ट वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है, ओवर पावर हो जाएगा। सो यहाँ पे इसे हमने पांच मिनट के लिए साइड में रख दिया है। यहाँ पे देखिए हमारा पिज्जा का डो जो है एकदम रेडी हो गया है। देखिए हल्का सा फ्लफी हो गया है, बहुत ज्यादा नहीं, हल्का सा। ठीक है, तो यहाँ पे एक बार आप इसे अच्छे से इस तरीके से नीट कर लीजिएगा। अब बारी आती है इसे रोल करने की। ठीक है, सो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कॉर्न मिल लेना है, मीन मकई का आटा जो होता है ये हमें लेना है। इस तरीके से मैंने डस्टिंग कर लिया है। कोई भी क्लीन प्लेटफॉर्म पे इस तरीके से डस्ट कर लीजिएगा और इसे आपको अच्छे से बेल लेना है। बहुत ज्यादा थिन मत बेलिएगा, मैंने तो बहुत ज्यादा थिक भी नहीं रखा है, बहुत ज्यादा थिन भी नहीं। नॉर्मली यहाँ पे 12 इंच का मेरे पास ट्रे है। ये देखिए पिज्जा ट्रे मैंने 12 इंच का ले लिया है। वही हिसाब से मैंने यहाँ पे पिज्जा का बेस बनाया है इस तरीके से। अब मैं क्या करूंगी, सबसे पहले जो भी साइड्स है उसमें हमें मोजरेला चीज फिल करना है। ये देखिए फ्रेंड्स किस तरीके से मैं कर रही हूँ, एज इट इज फॉलो करो और एक लाइक जरूर करना फ्रेंड्स। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो लाइक शेयर करना ना भूले फ्रेंड्स। और Priya's Magical Kitchen Facebook page, Instagram and YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आपको डेली अपडेट्स मिलते रहे। सो फ्रेंड्स ये देखिए इसी तरीके से हमें सारे साइड्स अच्छे से लॉक कर देना है, ठीक है? ये देखिए, पूरी तरीके से लॉक कर दिया है। अब हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा प्रेस कर दीजिएगा ताकि चीज़ जो है एकदम से बाहर ना आए। बेक होते समय चीज़ बाहर आ जाता है। और यहाँ पे देखिए, हमने क्या किया है, और इस तरीके से फोर्क की सहायता से हमने छोटे छोटे होल बनाए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं। अब यहाँ पे हमें लेना है पिज्जा सॉस। पिज्जा सॉस अच्छे से हमें स्प्रेड कर लेना है। दो से तीन टेबलस्पून इनफ है पिज्जा सॉस यहाँ पे, क्योंकि हमने ऑलरेडी मैरिनेशन करके भी रखा है। तो इस तरीके से तीन टेबलस्पून मैंने पिज्जा सॉस डाल दिया। साथ में हमें लेना है मोजरेला चीज़। ये आपकी चॉइस है फ्रेंड्स, आपको कितना चीज़ डालना है है ना फ्रेंड्स? कितना बढ़िया दिख रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे चीज़ हमने डाल दिया। ऊपर से यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पिज्जा सीजनिंग, साथ में मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स, साथ में हम डालेंगे ऑरेगेनो। सो ऐसे ही पिज्जा की टॉपिंग के ऊपर हर चीज आपको डाल देनी है। और फाइनली यहाँ पे कुछ वेजीज है मेरे पास। सो मैंने यहाँ पे लिया है कैप्सिकम, टमेटो। आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, बड़ा खूबसूरत भी दिखता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो टमेटोज मैंने रख दिए हैं और साथ में मैंने यहाँ पे ये देखिए मैरिनेट किया हुआ जो पनीर है, ये हमने इस तरीके से रख देना है। मैंने तो भर भर के डाला है भाई, बहुत ही बढ़िया। और साथ में हमें लेना है उबला हुआ कॉर्न, ठीक है, स्वीट कॉर्न हमने लिया है, बॉईल करके लेना है। और यहाँ पे हमें लेना है ब्लैक ऑलिव्स। जो पिज्जा का जो लुक आता है ना फ्रेंड्स, ऑलिव्स के साथ बहुत ही खिल के दिखता है। और ऊपर से एक बार आपको अच्छे से पिज्जा सीजनिंग, आप चाहो तो चिली फ्लेक्स और डाल सकते हो, आपको कितना तीखा अच्छा लगता है। सो फाइनली ये बेक होने के लिए रेडी है। कैसे दिख रहा है अभी भी कमेंट में आप बता दीजिएगा, ओके, और जरूर ट्राई करना। अब बारी आती है इसे बेक करने की। सो इसे हम बेक करेंगे। बेक करने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ओटीजी या आप कढ़ाई में भी सिंपली बेक कर सकते हो। बेक करने से पहले आपको मिल्क वॉश करना है, मीन्स जो हमारा नॉर्मल मिल्क होता है इसे अप्लाई कर दीजिए ताकि जो एजेस है ना वो हल्के से गोल्डन हो जाए, तो हमें पता चलेगा कि हमारा पिज्जा जो है अच्छे से बेक हो गया है। यहाँ पे इस तरीके से मैंने मिल्क से अप्लाई कर दिया है, मिल्क अप्लाई कर दिया है इस तरीके से, बहुत ही बढ़िया कलर आता है, तो हमें पता चलेगा कि हमारा बेक हो चुका है पिज्जा। तो यहाँ पे 180 डिग्री पे मैंने अंदर में थर्मामीटर रखा है। सेवन मिनट के लिए बोथ रॉड ऑन करके मैंने प्रीहीट किया है और अच्छे से प्रीहीट होने के बाद इसे आपको बेक करना है, ठीक है। देखिए थर्मामीटर मैंने रखा है, थर्मामीटर धीरे धीरे बताएगा, ठीक है। सो जब भी 180 डिग्री आ जाए हमें यहाँ पे पिज्जा को बेक करना है।
थर्टी फाइव मिनट्स के लिए। तीस से पैंतीस मिनट में आराम से बेक हो ही जाता है फ्रेंड्स। बट इतना ध्यान रखना है, जो हमारे, हमने एजेस में मिल्क लगाया है, सो उससे क्या होगा, गोल्डन हो जाएगा, मतलब हल्का सा ब्राउन गोल्डन ऐसा लुक आएगा हमारे पिज्जा को, तो समझ में आएगा कि हमारा पिज्जा जो है अच्छा सा बेक हो गया है। तो जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है तब तक आपको इसे बेक करना है, ठीक है। तो 30-35 मिनट तो आराम से लग ही जाएँगे। अब देखिए ये धीरे धीरे अभी देखते जाओ कितना बढ़िया दिखेगा। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है, पूरा वीडियो आप देखिएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा। और फ्लफी, मतलब जैसे जैसे फुला हुआ पिज्जा आपको देखने मिलेगा और खाने भी मिलेगा फ्रेंड्स। सो ये देखिए, और ये देखिए तीस मिनट के बाद जो है ऐसा बना है हमारा। पांच मिनट बाकी थे तो मैंने वीडियो शूट कर लिया। ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया बना है ना हमारा पिज्जा, और बहुत ही सुंदर दिख रहा है, बहुत ही गर्म है। सो पिज्जा रेडी है फ्रेंड्स, आप देख रहे हो। ये देखिए बहुत ही गर्मा गर्म हमारा पिज्जा बन के रेडी है। सर्दियों के सीजन में क्या मजा आएगा फ्रेंड्स, है ना, गर्मा गर्म पिज्जा खाने में। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से अब मैं इसे कट लगा दूंगी। आप जैसे चाहे आप पीसेस में कट कर सकते हो, आपकी इच्छा, छोटे बड़े जैसे चाहे। और यहाँ पे मैं अभी एक कट मैंने लगा दिया था और बाद में मैंने बाकी भी कट्स इस तरीके से लगा दिए हैं। कैसे लग रहा है, आपके मुंह में पानी आया या नहीं? पिज्जा लवर्स के लिए स्पेशली, जिनको पिज्जा पसंद नहीं है उनके लिए हम कुछ कर नहीं सकते फ्रेंड्स, बट ये फटाफट बनने वाला पिज्जा है, जरूर ट्राई करना अपने किड्स के लिए, फैमिली के लिए। वो भी बहुत मजे मजे से खाएंगे। बाहर से थाउजेंड रुपीज का पिज्जा लाने से अच्छा घर में सौ दो सौ में जब पिज्जा बन रहा है तो क्यों लाना है बाहर से, है ना फ्रेंड्स। आपको कैसी लगी रेसिपी जेन्युइनली बताइएगा कमेंट में, ओके। और ये फुल प्रूफ रेसिपी है, जरूर ट्राई करना एज इट इज, ओके। और ट्राई करना और फोटोज भी मेरे साथ आप शेयर कर सकते हो, okay. Thank you for watching friends, enjoy your day, bye bye, take care all.